आज हम एक पाकिस्तान के बहुत ही मशहूर शख्सियत के बारे में बात करने वाले हैं, जो 1965 के अंदर मिस्टर पाकिस्तान रह चुके हैं। लगभग 40 साल तक इन्होंने अपना gym चलाया और बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स को इन्होंने ट्रेन भी किया। इनका नाम है,
मेरा नाम खालिद है, Ustad Khalid।
सर आपकी क्या उम्र है?
मेरी उम्र 75 है।
माशाअल्लाह
मैंने एमएससी न्यूक्लियर साइंस में किया, मैं एटॉमिक एनर्जी से रिटायर हुआ। उससे पहले मैं ईरानी एयरफोर्स में था।
माशाअल्लाह। सर जी लेकिन मैंने आपको देखा आप हर कंपटीशन पे होते हैं। आपको बहुत ज़्यादा शौक है फिटनेस का।
बाज़ दफ़ा शौक नहीं, बज़ात ख़ुद मैं एक्स मिस्टर पाकिस्तान हूँ।
सही।
बहुत ही बड़े बड़े और मशहूर बॉडी बिल्डर्स को ये ट्रेन कर चुके हैं और काफ़ी एक्सपीरियंस है इनको।
मैं शौकत डॉक्टर जावेद का उस्ताद रह चुका हूँ।
माशाअल्लाह।
आज भी अगर पाकिस्तान के अंदर कोई बॉडी बिल्डिंग शो होता है तो वहाँ ये ज़रूर नज़र आते हैं। रिसेंटली इन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान दो चार बातें कही हैं, मैं उन पे अपना पक्ष रखना चाहता हूँ। तो पहली बात इन्होंने कही,
सबसे बड़ा टिप इसका जो है बॉडी बिल्डिंग का, वो ये है कि जब तक शादी नहीं होती अपनी अम्मी को I love you कहे, और किसी को नहीं कहना।
हम्म हम्म ठीक हो गया। ठीक है।
अगर गलती करेगा तो मोमबत्ती की तरह पिघलता जाएगा, फिर बॉडी बिल्डर नहीं बन सके। ठीक है, एक।
ठीक हो गया।
नंबर दो, जितने testosterone ज़्यादा होंगे उतनी बॉडी खूबसूरत बनेगी।
ठीक है।
नंबर तीन, जब भी कोई
और लोगों को ये भी बता दें कि testosterone क्या होते हैं?
Testosterone जो होते हैं वो आपके वो पार्टिकल होते हैं जो आप हम बिस्तरी करें तो उसमें लूज़ हो जाते हैं।
ठीक है।
समझ आ गई?
हम्म।
अब दोबारा गलती नहीं करेंगे।
तो इनका कहना है कि आपको सेक्स नहीं करना चाहिए। अगर आपको बॉडी बनानी है, फिजिक बनाना है तो आपको सेक्स नहीं करना चाहिए, इससे आपका testosterone लेवल कम हो जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। सेक्स करने से, Masturbation करने से आपके testosterone लेवल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस पर मैं पहले ही एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ रिसर्च और स्टडीज़ के साथ। आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो वो वीडियो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। लेकिन अगर निष्कर्ष बताऊं तो सेक्स और Masturbation करने से आपके testosterone लेवल पर, आपके मसल्स के जो ग्रोथ है उसके ऊपर कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये टोटली नॉर्मल है और आप इसे परफॉर्म कर सकते हैं। It's a natural habit.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और दूसरी बात कोच साहब ने कही है,
अपनी खुराक अच्छी रखें।
ठीक हो गया।
खुराक में सबसे ऊपर क्या चीज़ आती है?
हम्म।
फ़िश लें, कीमा लें, ठीक हो गया।
फिश लें, ठीक हो गया। ठीक हो गया।
बकरे के बकरे के testosterone नहीं होते, बकरे के कपूरे, वो हफ्ते में दो दफ़ा ले लें, आपके testosterone बहुत ज़्यादा हो जाए।
ठीक है।
तो इनका कहना है कि अगर आपको testosterone levels बढ़ाने हैं अपनी बॉडी के अंदर तो आप बकरे के गोटे खा लीजिए। तो ये बात तो ऐसे हुई कि अगर आपको मिल्क चाहिए, दूध चाहिए अपनी बॉडी के अंदर, तो आप भैंस के थन खा लीजिए, जिससे आपके अंदर ही, बॉडी के अंदर ही आपके मिल्क प्रोड्यूस होने लगेगा।
मस्त प्लान है।
या आपको पानी के अंदर अगर अपना स्टेमिना बढ़ाना है, अपनी सांस रोक के रखनी है, तो आप मछली के फेफड़े खा लीजिए, उससे आपके जो लंग्स है उसके अंदर ऑक्सीजन इंक्रीज हो जाएगी।
बात तो सही है।
या ऐसा कह लीजिए कि अगर आपको पेनिस का साइज़ बढ़ाना है तो आप घोड़े का प्राइवेट पार्ट खा लीजिए।
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये, अश्लील है ये लौंडा।
जोक्स अपार्ट, हम न्यूट्रिशन वैल्यू की भी बात कर लेते हैं कि बकरों के गोटों के अंदर हमें कितना न्यूट्रिशन मिलता है। इस बात के अंदर कितनी सच्चाई है कि वो हमें testosterone को बढ़ाने में हेल्प करेगा भी या नहीं। तो 100 ग्राम बकरे के गोटे के अंदर हमें लगभग 26 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है, जो कि काफ़ी हाई अमाउंट ऑफ प्रोटीन है। और इसके साथ हमें 3 ग्राम फैट मिलता है, तो फैट भी काफ़ी लो है इसके अंदर। साथ में हमें बकरे के गोटों के अंदर विटामिन और मिनरल्स भी मिल जाते हैं। जिंक, पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम काफ़ी अच्छे अमाउंट में हमको मिलते हैं, जो कि हमारे testosterone को बढ़ाने में हेल्प कर सकते हैं।
Oh my God! Wow!
लेकिन इसके लिए हमें बकरे के गोटे काटने की क्या ज़रूरत है? ये तो हमें नॉर्मल खाने से भी मिलते हैं। दूध, दही, पनीर, अंडे, चिकन, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स अगर आपके डाइट के अंदर हैं तो नॉर्मली आपके जो विटामिन मिनरल्स है, प्रोटीन, कार्ब्स और फैट आराम से आपको मिल जाता है। तो बकरे के गोटे काटने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, ये कहते हैं कि इसके अंदर testosterone काफ़ी हाई होता है, बकरे के गोटों के अंदर testosterone काफ़ी हाई अमाउंट में होता है, लेकिन इसका कोई साइंटिफिक फैक्ट या साइंटिफिक बैकअप तो नहीं है कि ये आपके जो फर्टिलिटी या इम्पोर्टेंस को दूर करने में हेल्प करेगा। लेकिन एक टाइम के लिए अगर हम मान भी लेते हैं कि बकरे के गोटे के अंदर testosterone काफ़ी हाई है, तो आप उसे कच्चा नहीं खा सकते। अगर कच्चा खाएंगे तो वो आपकी हेल्थ को वैसे बिगाड़ देगा। अगर आप उसे कुक करके खाएंगे तो वो उसके हार्मोन्स वैसे ही बर्न हो जाने वाले हैं कुकिंग के दौरान। अगर इन केस आप उसे किसी फॉर्म में खा भी लेते हैं, लिक्विड के फॉर्म में आप उसे पी लेते हैं या हाफ कुक्ड आप उसे खा लेते हैं, तो बॉडी उसको डायरेक्ट अब्जॉर्ब नहीं करने वाली है। जो हार्मोन उसके अंदर है, पहले बॉडी उसको ब्रेक डाउन करेगी। बॉडी ऐसे काम नहीं करती है कि आपने जो बकरे के testosterone खा लिए उसके अंदर जो testosterone है वो डायरेक्ट आपके गोटों के अंदर चला जाएगा, ऐसे काम नहीं होता है। अगर हम प्रोटीन भी लेते हैं तो बॉडी उसको ब्रेक डाउन करती है अमीनो एसिड्स के अंदर। जो अमीनोज उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं उसके हिसाब से बॉडी उसको यूज़ करती है।
जितने अमाउंट में हमें प्रोटीन के अंदर अमीनोज मिलते हैं उसके हिसाब से हमारी बॉडी हार्मोन्स बनाती है, एंजाइम्स बनाती है, एंटीबॉडीज़ बनाती है, मसल रिपेयर के लिए, ग्रोथ के लिए यूज़ करती है। तो डायरेक्ट कोई चीज़ अब्जॉर्ब नहीं होती है। ऐसा नहीं होता है कि डायरेक्ट आपने testosterone लिया वो डायरेक्ट आपके अंदर एब्जॉर्ब हो गया। नो, बॉडी उसको ब्रेक डाउन करेगी, उसके अंदर जो न्यूट्रिशन वैल्यूज़ होगी उसके हिसाब से बॉडी उसको यूज़ करती है। तो बकरे के टेस्टिकल्स की न्यूट्रिशन वैल्यू देखते हुए ये कह सकते हैं कि अच्छे अमाउंट में हमें प्रोटीन्स, विटामिन्स और मिनरल्स मिल जाते हैं जो डेफिनेटली हमें हेल्थ बेनिफिट दे सकते हैं। लेकिन इसमें स्पेशल ऐसा कुछ नहीं है जो हमें खाने से और फूड सप्लीमेंट से ना मिलता हो। और साइंटिफिक स्टडीज़ भी इसमें काफ़ी कम है कि बकरे के टेस्टिकल्स हमारे इम्पोर्टेंस को, इनफर्टिलिटी को दूर करें या testosterone को इंक्रीज़ करते हैं। तो अगर आप न्यूट्रिशन के लिए बकरे के गोटे खाने चाहते हैं तो आप डेफिनेटली आप खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप जिंदा बकरे के नीचे ना घुस जाएं, नहीं तो आपके गोटे खतरे में आ जाएंगे।
Up and <laughs> so naughty. Trying.
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।